नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है SK Technology 30 चैनल में। चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले NYKS nehru yuva kendra के अंतर्गत जो वॉलंटियर की 13,206 वैकेंसी आई उससे रिलेटेड यहाँ पर कुछ सवालों के बारे में जानने वाले। बहुत सारे लोगों को कमेंट आ रहे थे, मैंने उसका अलग से वीडियो बना रखा है ऑनलाइन फिलअप वाला और NYKS के क्या कार्य होते हैं, वॉलंटियर के क्या कार्य होते हैं, NYKS क्या है, इससे रिलेटेड मैंने दो वीडियो बनाया रखा है। तो उसमें बहुत सारे लोगों को कमेंट आ रहे थे कि इसके कार्य क्या होते हैं और बाकी सारी इन्फॉर्मेशन के लिए। तो इस वीडियो में यही सब जानेंगे कि NYKS volunteer के कार्य क्या होते हैं, सैलरी कितनी मिलती है और साथ ही साथ यहाँ पर जो है इनका वर्किंग टाइम टेबल से रिलेटेड बहुत सारे कार्य क्या कितने घंटे करना होता है, कहाँ पर जाना होता है, ये सारे डिटेल जानेंगे। और बहुत सारे लोगों को कमेंट आ रहे थे कि ये प्राइवेट जॉब है या गवर्नमेंट जॉब है, इसके बारे में भी जानेंगे। और इंटरव्यू, बहुत लोगों को कमेंट आ रहे थे कि इंटरव्यू कैसे होगा और कहाँ पर होगा, कहाँ पर इंटरव्यू लिया जाएगा, सिलेक्शन कैसे होगा, इसके बारे में जानेंगे। और यहाँ पर बात करेंगे स्टूडेंट, बहुत सारे लोग कमेंट आ रहे थे कि स्टूडेंट या जो पढ़ाई कर रहे हैं वो कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं, ये सभी सवालों के बारे में जानेंगे जो है, क्योंकि मैं खुद ही वॉलंटियर के पद पे काम किया हूँ। पिछले साल 2019 में मेरी भर्ती हुई थी, मैंने जो है कार्य किया है, तो इसलिए मैं आपको पूरी पूरी जो है सही सही जो है सारा डिटेल में बता सकता हूँ। तो अगर आप भी यहाँ पर NYKS volunteer का फॉर्म फिलअप कर रहे हैं और वॉलंटियर के पद पर कार्य करना चाहते हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत यूजफुल होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में आपके सभी सवालों के जवाब मिलेंगे। तो एक बार इस वीडियो को जरूर देखिए अगर आप इससे रिलेटेड फॉर्म फिलअप कर रहे हैं या इसमें जो है जॉब करना चाहते हैं या वॉलंटियर के पद पर कार्य करना चाहते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। चलिए वीडियो शुरू करने के पहले मैं आपको यहाँ पर दिखा दूँ कि जिससे आपको पता चल जाए कि मैं पहले वॉलंटियर के पद पे कार्य किया हूँ। आपको सभी जानकारी यहाँ पर इस चैनल पर मिलेगी। देख सकते हैं ये मेरा जो है एक फोटो है, ये मैंने जो जब हम लोगों को ट्रेनिंग हो रही थी उस समय का फोटो, राष्ट्रीय युवा स्वयंसेवकों का 15 दिवसीय अभिमुखी परीक्षण, मतलब पहले आपको इसमें ट्रेनिंग कराया जाता है। तो हम लोगों का ट्रेनिंग यहाँ पर जौनपुर और संत रविदास नगर का एक साथ हुआ था बनारस में, वाराणसी के अंतर्गत। अब देख सकते हैं डेट यहाँ पर कब से कब ट्रेनिंग होता है, तो ग्यारह दस दो हज़ार उन्नीस से लेकर पच्चीस दस दो हज़ार उन्नीस के बीच में हम लोगों को ट्रेनिंग कराया गया था। आयोजक कौन था? नेहरू युवा केंद्र वाराणसी जो है आयोजक था। और यहाँ पर कहाँ पर हुआ था? जिला ग्राम विकास संस्थान परमानंदपुर वाराणसी में हुआ था। युवा कार्यक्रम एवं खेल मंत्रालय भारत सरकार द्वारा ये कराया जाता है। तो चलिए अब डिटेल में बात करते हैं सभी इससे रिलेटेड जो भी आपके सवाल है उसके बारे में। सबसे पहले यहाँ पर जान लेते हैं nehru yuva kendra sangathan NYKS क्या है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, nehru yuva kendra sangathan जो NYKS है ये खेल मंत्रालय द्वारा चलाया जाता है, खेल मंत्रालय भारत सरकार द्वारा चलाया जाता है, गवर्न किया जाता है, ministry of youth affairs and sport government of India के अंतर्गत ये आता है। तो दोस्तों यहाँ पर ये पूरी तरह से गवर्नमेंटेड है, गवर्नमेंट द्वारा चला जाता है और इसमें जो है खेल से रिलेटेड सभी काम किए जाते हैं, मतलब खेल कूद से रिलेटेड यहाँ पर ग्रामीण स्तर पर मतलब ब्लॉक स्तर पर जो भी प्रोग्राम होते हैं इसके अंदर नेहरू युवा केंद्र के अंतर्गत किए जाते हैं। तो अच्छी खासी ये गवर्नमेंट की जो है, मतलब आप, आप समझ गए होंगे कि ये प्राइवेट कोई नहीं है, ये गवर्नमेंट का यहाँ पर जो है गवर्नमेंट के अंतर्गत आती है। नेहरू युवा केंद्र गवर्नमेंट है, NYKS गवर्नमेंटेड है।
चलिए अब सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं, जो वॉलंटियर होते हैं उनके कार्य क्या होते हैं। तो दोस्तों मैं बता दूं, यहाँ पर सबसे पहले वॉलंटियर कौन होता है। वॉलंटियर यहाँ पर जो है जिले ब्लॉक स्तर के वॉलंटियर होते हैं, मतलब हर ब्लॉक में दो वॉलंटियर रखे जाते हैं। हर ब्लॉक में दो, डिस्ट्रिक्ट में जितने भी ब्लॉक होंगे उसके अंतर्गत यहाँ पर जितने भी ब्लॉक होंगे हर ब्लॉक में दो वॉलंटियर होंगे और दो वॉलंटियर यहाँ पर NYKS के वॉलंटियर दो वहाँ पर डिस्ट्रिक्ट पे जो है ऑफिस के लिए रखे जाते हैं। तो इस प्रकार आप समझ गए होंगे वैकेंसी कितनी है, हर ब्लॉक में दो वैकेंसी है। और जो कैंडिडेट जिस ब्लॉक से रिलेट करते हैं, जिस जिले के जिस ब्लॉक से रिलेटेड करते हैं वहीं से अप्लाई करेंगे और कहीं से नहीं अप्लाई कर सकते। तो देख सकते हैं अभी मैंने nehru yuva kendra,जौनपुर का ये ऑफिशियल ट्विटर हैंडल ओपन कर लिया है, आप इसको फॉलो भी कर सकते हैं। यहाँ पर जो इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर जाकर फॉलो कर दीजिए, यहाँ से आपको सारी जानकारी मिलती रहेगी nehru yuva kendra,जौनपुर से रिलेटेड। तो ऐसे ही यहाँ पर सभी डिस्ट्रिक्ट का आपको फेसबुक पेज, ट्विटर पेज और इंस्टाग्राम पेज मिल जाएगा। चाहे आप जिस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं जाकर उसको जो है देख सकते हैं कि वहाँ पर पिछले वॉलंटियर ने क्या क्या काम किए थे। तो देख सकते हैं जौनपुर का पेज है, यहाँ पर आप आएंगे तो क्या क्या काम होते हैं आपको जानकारी मिलती रहेगी और मैं आपको सभी अपडेट भी कर दूंगा, कर देता हूं, अभी बता भी दूंगा कैसे काम करना होता है, क्या करना होता है। तो सबसे पहले मैं बता दूं, यहाँ पर जो वॉलंटियर होते हैं वो ब्लॉक स्तर के होते हैं, ब्लॉक स्तर पर दो रखे जाते हैं और उनका काम क्या होता है, ग्रामीण हर गांव में जो है यूथ मंडल बनाए जाते हैं। यूथ मंडल, युवा मंडल जो होते हैं, युवा मंडल से जो है जिले को जोड़ना जो है ये वॉलंटियर का कार्य होता है। मतलब जो भी गवर्नमेंट की योजना आती है खेल कूद से रिलेटेड या जो भी योजनाएं आएंगी उनको जो है युवा मंडल तक पहुंचाना जो है वॉलंटियर का काम होता है। और युवा मंडल से जो भी प्रॉब्लम होती है उसको जो है जिले स्तर पर पहुंचाना काम होता है। और साथ ही साथ यहाँ पर खेल कूद जो प्रतियोगिता गवर्नमेंट द्वारा आयोजित की जाती है उसका काम होता है, वॉलंटियर का काम होता है कि यूथ मंडल के साथ मिलकर जो है ग्राम में अपने अपने ब्लॉक में जो है खेल कूद प्रतियोगिता कराए, निबंध प्रतियोगिता कराए और साथ ही जागरूकता से रिलेटेड जैसे अभी कोविड नाइन्टीन चल रहा है तो उससे रिलेटेड यहाँ पर जो भी जो है मतलब प्रचार करना है, जो है मतलब जागरूक लोगों को करना है, वो सब कार्य किए जाते हैं और बहुत सारे काम किए जाते हैं। अभी एक एक करके देखेंगे तो कुछ फोटो देख सकते हैं, यहाँ पर कुछ वॉलंटियर ने, सभी वॉलंटियर यहाँ पर शेयर किए गए, देख सकते हैं यहाँ पर ये निबंध प्रतियोगिता कराया गया है महात्मा गांधी स्वच्छता श्रमदान कार्य के अंतर्गत, जो कि अभी जल्द में ये निबंध प्रतियोगिता कराया गया है। ऐसे ही आपको कार्य किए जाते हैं। ये जो है इसका बजट आता है गवर्नमेंट की तरफ से, इसका जो है पूरी शेड्यूल आती है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर कार्य किए जाते हैं। तो देख सकते हैं ये निबंध प्रतियोगिता है। इसके अलावा यहाँ पर नीचे आप आते जाएंगे तो यहाँ पर सभी डिटेल मिल जाएंगे। देख सकते हैं ये सड़क सुरक्षा जागरूकता अभियान चलाया गया था उससे रिलेटेड है। और भी नीचे आएंगे आपको खेल कूद कराया जाता है, यहाँ पर कबड्डी जो भी कबड्डी बहुत सारे खेल कराए जाते हैं उसका अलग से बजट आता है, उसी में आपको कराना होता है। तो देख सकते हैं यहाँ पर कुछ फोटोज मैं आपको दिखा देता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पर nehru yuva kendra,जौनपुर द्वारा एक खेल कराए जा रहे थे, यहाँ पर वॉलीबॉल और इसके अलावा दौड़, कबड्डी, इस प्रकार के आपको प्रोग्राम कराते हैं। आप अपने भी जिले की जो है पेज को जो है फेसबुक ट्विटर पेज को देख सकते हैं, वहाँ पर भी आपको पुराने वॉलंटियर जो कार्य किए होंगे वो मिल जाएंगे। तो इस प्रकार आपको मोटी मोटा यहाँ पर समझ में आ गया होगा कि आपको एक्चुअल में कार्य क्या कराना होता है या क्या करना है।
अब सेकेंड क्वेश्चन की बात करते हैं, यहाँ पर वॉलंटियर की सैलरी कितनी होती है? तो यहाँ पर पाँच हज़ार पर मंथ आपको सैलरी मिलेगी, स्टाइपेंड के रूप में मानदेय जिसे कहा जाता है आपको मिलने वाला है यहाँ पर वॉलंटियर के रूप में। कोई भी आपको यहाँ पर बढ़ोतरी नहीं होगी, बहुत सारे लोगों का बाद में बढ़ेगा तो कुछ नहीं बढ़ेगा, जो है पाँच हज़ार फिक्स रहेगी, पर मंथ आपको पाँच हज़ार मिलेंगे। और इसके अलावा ये कोई परमानेंट जॉब नहीं है, मैं आप भी क्लियर कर दूँ, ये कोई परमानेंट जॉब नहीं है, केवल दो साल का आपको रखा जाएगा, मैक्सिमम दो साल रखा जाएगा वॉलंटियर के पद पर, कोई भी परमानेंट जॉब नहीं है। उसके बाद आपको फिर से रिज्वाइनिंग भी नहीं मिलेगी, मैं पहले ही बता देता हूँ, बहुत सारे लोग इस पर प्रॉब्लम कर रहे थे, कमेंट आ रहे थे। इसके बाद वर्किंग टाइम की बात करूं तो यहाँ पर बहुत सारे लोग वर्किंग टाइम की बात कर रहे हैं, तो ये हमेशा वर्किंग टाइम की मैं बात करूं, इसका कोई भी टाइम फिक्स नहीं होता। आपको जो है जो भी इसका शेड्यूल प्लान आता है उसके हिसाब से आपके जिला के जो जिला युवा अधिकारी होते हैं, डीवाईओ या डीवाईसी जिसे कहते हैं, वो प्लान आपको मैसेज ग्रुप में भेजते हैं, उसके अकॉर्डिंग आप मीटिंग रखी जाती है जिले पे, वहाँ पर आपको जाना होता है जिले पर, वहाँ पर मीटिंग में आपको सभी चीज़ें बताई जाती हैं। तो मंथ में दो तीन या चार मीटिंग हो जाती है जो है, तो उस मीटिंग में आपको जाना होता है। और बाकी ब्लॉक स्तर पे जो भी प्रोग्राम आपको कराना है वो हमेशा कराना रहता है, जैसे जब भी वहाँ से प्रोग्राम आ गया कराना होगा। और बाकी यूथ मंडल जो युवा मंडल होंगे उनके हमेशा संपर्क में रहकर उनकी मीटिंग करनी होती है। ये सब आपके वर्किंग होते हैं। तो इसका कोई वर्किंग टाइम टेबल नहीं है कि आपको रोज जो है डेली आठ घंटे काम करना है, ऐसा कुछ शेड्यूल इसका नहीं होता। तो वर्किंग टाइम टेबल ही आपको समझ में आएगा कि तीन दो से दो तीन चार बार मीटिंग होती है जिले पे, वहाँ पर आपको जाना होता है। और यहाँ पर जो है जो युवा मंडल होते हैं उनसे मिलना जुलना और जो भी प्रोग्राम आते हैं उसको आपको कराना होता है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं, अब जो देख सकते हैं यहाँ पर वॉलंटियर जॉब यहाँ पर ये प्राइवेट या गवर्नमेंट। तो दोस्तों मैं बता दूं NYKS जो है खेल मंत्रालय द्वारा चलाता है जो कि गवर्नमेंटेड है, लेकिन यहाँ पर जो वॉलंटियर की पोस्ट है ये भी गवर्नमेंटेड है, लेकिन यहाँ पर ये कोई परमानेंट जॉब नहीं है, ये शॉर्ट टर्म वॉलंटियर का पोस्ट। वॉलंटियर मतलब आप समझ भी रहे होंगे स्वयं सेवक होता है, स्वेच्छा से कार्य करने वाला, लेकिन यहाँ पर मानदेय आपको फिर भी पाँच हज़ार रुपये मिल रहे हैं, तो आपको जो है कोई परमानेंट जॉब नहीं मिल रही है। हाँ, उसके बाद आप जब मतलब यहाँ पर जब आप दो साल कंप्लीट हो गए तो आपको सर्टिफिकेट मिलता है, एक्सपीरियंस मिलता है, उसका जो है आप यूज कर सकते हैं बाद में जो है किसी वैकेंसी के लिए NYKS में जब वैकेंसी आती है, डीवाईसी या कोई भी वैकेंसी आती है तो उसके लिए आप यूज कर सकते हैं। इसके बाद बात करते हैं यहाँ पर इंटरव्यू कैसे होगा और कहाँ होगा। तो दोस्तों मैं बता दूं इसका सिलेक्शन प्रोसीजर जो है सिलेक्शन इंटरव्यू के आधार पर होता है। इंटरव्यू कैसे होगा, इसमें जो है आपके जो डीवाईसी डीवाईयू अधिकारी जो होंगे वो और जो है आपके जिला अधिकारी डीएम महोदय, ये दोनों जो है दोनों के द्वारा सिलेक्शन, दोनों लोगों के द्वारा सिलेक्शन किया जाएगा, जिसमें से डीवाईसी का दस परसेंट रोल होता है और बाकी चालीस परसेंट आपके डीएम जिला अधिकारी का रोल होता है। तो उसी के आधार पर आपका इंटरव्यू होगा, वहीं पर आपका सिलेक्शन होगा। उसके बाद जो है कहाँ पर ये इंटरव्यू होगा, तो ये हर, ऐसा नहीं कि कहीं होगा, ये हर जिले पे, हर जिले में जो है जिस जिले में आप अप्लाई कर रहे हैं वहाँ के डिस्ट्रिक्ट पे ये ऑफिस होता है, एनवाई के ऑफिस होता है, nehru yuva kendra ऑफिस होता है, वहीं पर आपका इंटरव्यू कराया जाएगा। आपको उसकी सूचना जब फॉर्म भर देंगे तो आपको मैसेज एसएमएस द्वारा मिल जाएगा। जब इंटरव्यू डेट आएगा तो आप वहां पर सभी अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेकर जाएंगे, आपका इंटरव्यू होगा। उसके बाद अगर आप शॉर्ट लिस्टेड सिलेक्टेड किए जाते हैं तो आपको जो है सेलेक्ट कर लिया जाएगा। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि इंटरव्यू कहाँ होगा।
इसके बाद यहाँ पर ये थर्ड ये क्वेश्चन है बहुत लोगों के आ रहे थे, क्या स्टूडेंट या जो पढ़ाई कर रहे हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों नोटिफिकेशन में साफ साफ बताया गया जो रेगुलर छात्र हैं, मतलब नियमित रूप से पढ़ाई कर रहे हैं, वो यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते। अगर फॉर्म में आप स्टूडेंट फिलअप करते हैं तो आपका फॉर्म पहले ही रिजेक्ट करके अलग रख दिया जाएगा। तो सिंपल आप समझ गए होंगे, जो रेगुलर छात्र हैं वो अप्लाई नहीं कर सकते, तो अब आपको समझ में आ गया होगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर और कुछ बातें कर लेते हैं। इसके अलावा दोस्तों फॉर्म फिलअप से रिलेटेड बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम आ रहा है कि जब फॉर्म उन्होंने भर दिया, फॉर्म ऑनलाइन कर दिया, लेकिन उनका जो रजिस्ट्रेशन नंबर उन्होंने नोट नहीं किया और भूल गए, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपने अपना रजिस्ट्रेशन नंबर नोट नहीं किया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। वहाँ पर जिले स्तर पर आपका जो है फॉर्म, जब आप इंटरव्यू के लिए जाएंगे, मतलब जब आपको डेट मिलेगा तो एस एम एस आएगा तो आप जाएंगे तो वहाँ पर आपका ऑलरेडी फॉर्म रखा रहता है, उनके पास जो है कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप प्रिंट नहीं निकाल पाए हैं और अपना रजिस्ट्रेशन नंबर भूल गए तो इससे कोई बड़ा इशू नहीं है। वहाँ पर आप जिले स्तर पर या अभी भी जाकर वहाँ से आप निकलवा सकते हैं, वहाँ पर आपको जो है NYK ऑफिस में वहाँ पर वो फॉर्म पड़ा होगा। इसके अलावा आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम नहीं तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। लेकिन मैं बता दूं अप्लाई का जो online application form fill up वाला वीडियो वो ऑलरेडी मैंने बनाया है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर अभी तक ने आपने फॉर्म नहीं भरा हो तो वो वीडियो जाकर देख लीजिए और मोबाइल से आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। वीडियो जरूर देखिएगा, नहीं तो आपकी एक गलती के कारण आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा और पहले ही आप यहाँ पर बाहर हो जाएंगे, NYKS से इंटरव्यू में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे, आपका फॉर्म पहले ही रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और साथ ही साथ NYKS जौनपुर के ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम पेज को फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपको सभी अपडेट मिलता रहे जो भी इससे रिलेटेड यहाँ पर अपडेट निकल कर आए। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो SK technology 30 चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। और साथ ही साथ अप्लाई वीडियो की बात करें तो यहाँ पर चैनल पर आप जाकर देखेंगे तो आपको ऑनलाइन अप्लाई करना कैसे करना है यहाँ पर आपको दिख जाएगा। देख सकते हैं अच्छे खासे आपकी जो है आप लोग देख रहे हैं अच्छे खासे यहाँ पर जो है। तो इसके अलावा यहाँ पर नीचे आएंगे तो आप देख सकते हैं वॉलंटियर के क्या कार्य है, NYKS, इससे रिलेटेड भी मैंने वीडियो बनाया था तो यहाँ पर इसको भी देख सकते हैं। और सबसे बड़ी बात मैं बता दूं, देख सकते हैं सबसे पहले आपको चैनल पर मैंने अपडेट दिया था, जो कि एक हफ्ते पहले ही मैंने अपडेट दे दिया था, जो कि तब किसी ने नहीं अपडेट दिया था, जो कि क्योंकि मुझे पहले पता चल गया था, मैं NYKS से जुड़ा रहा, जुड़ा था, इसलिए मुझे सबसे पहले आप नोटिफिकेशन मिल गया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, और आगे भी इससे रिलेटेड जो भी जानकारी आएगी सबसे पहले ही आपको मिलती रहेगी, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और साथ ही साथ फिर भी आपको इस, आपका इससे रिलेटेड कोई भी सवाल रह जाता है और तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, और साथ ही साथ मुझसे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पर जुड़ सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और साथ ही साथ मैं बता दूं, आप जाकर इंस्टाग्राम पर सर्च करेंगे at SK technology 30, मतलब मेरे चैनल का नाम सर्च करेंगे at SK technology 30 channel, तो मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट मिल जाएगा, उसको जाकर आप ज्वाइन कर सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं, और जो भी प्रॉब्लम है वहां पर आप मुझसे शेयर कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।